स्टूडेंट्स, हम भारत की जनजातियों के बारे में अध्ययन कर रहे थे। उसी क्रम में आज हम संथाल जनजाति के बारे में अध्ययन करेंगे। संथाल जनजाति भारत की तीसरी सबसे बड़ी जनजाति है। यह जनजाति अपने परंपरावादी सामाजिक संगठन, हिंदू रीति रिवाजों के अनुसार जीवन शैली और अपने आर्थिक क्रियाओं में विविधता के लिए अपनी विशेष पहचान बनाए हुए है। इस जनजाति में बारह गोत्र हैं। यह जनजाति अपने शारीरिक लक्षणों में द्रविड़ प्रजाति के निकट है। इनका रंग काला, औसत कद, सामान्य नाक नक्शा द्रविड़ प्रजाति से काफ़ी मिलता जुलता है। ये शरीर में बहुत ही चुस्त होते हैं, लेकिन मन के भोले होते हैं। यह जनजाति मुख्य रूप से झारखंड के संथाल परगना में निवास करती है और संथाल परगना का नाम भी संथाल जनजाति के कारण ही पड़ा है। अब हम देखेंगे कि भारत के नक्शे में यह जनजाति कहाँ निवास करती है। संथाल जनजाति की लोकेशन भारत के नक्शे में यहाँ दर्शाई गई है। इनके निवास क्षेत्र की यदि हम बात करें तो यह पश्चिमी बंगाल के वीरभूमि परगना, उड़ीसा के कटक और झारखंड के पलामू, हजारीबाग, रांची और संथाल परगना में निवास करते हैं। इनका प्रमुख निवास क्षेत्र झारखंड का संथाल परगना है। संथाल परगना के रांची पठार का पूर्वी भाग, जिसकी औसत ऊंचाई 200 से 250 मीटर के मध्य है, वहाँ यह जनजाति बहुतायत से निवास करती है। यदि हम यहाँ की भौतिक दशाओं के बारे में बात करें तो उत्तर और दक्षिण में राजमहल के पहाड़ियों से यह क्षेत्र घिरा है। यहाँ पठार लावा निक्षेपण से निर्मित है, लेकिन समतल है। कहीं कहीं बीच बीच में पहाड़ियाँ और नदी घाटियाँ भी हैं। यहाँ से बहुत सारी छोटी बड़ी नदियाँ गुजरती हैं। इनमें ब्राह्मणी, गुआनी, अजय, मोर प्रमुख नदियाँ हैं। इन नदियों की तलहटी में इन नदियों की घाटियों में जलोढ़ मृदा के कारण काफ़ी उपजाऊ भूमि भी है। पठार और पहाड़ी ढाल जो हैं वो वनों से आच्छादित हैं, क्योंकि यहाँ पर वर्षा बहुत होती है। यहाँ वर्षा का औसत डेढ़ सौ सेंटीमीटर से अधिक है। जहाँ भी उपयुक्त भूमि होती है वहाँ पे संथाल लोग जो है कृषि कार्य करते हैं और जहाँ कृषि के लिए उपयुक्त भूमि नहीं होती है वहाँ पर यह वन उपजों का संग्रहण, आखेट और पशुपालन से अपना जीवन यापन करते हैं। अब हम बात करेंगे इनके अर्थतंत्र की। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि इनका जो मुख्य आजीविका का साधन है वह है कृषि। कृषि जो है पूर्णतया वर्षा पर आधारित है। ये धान, मक्का, साग सब्जियों की कृषि करते हैं। चावल को क्यारियों में पौध रोपण करके बोया जाता है। मोटे अनाज को बिखेर कर और मक्का को खूड़ों के अंदर एक एक दाना बोकर पैदा किया जाता है।
वर्षा की अनिश्चितता और उपजाऊ मिट्टी की निरंतरता के अभाव के कारण ये लोग साल भर कृषि नहीं कर पाते हैं। इसलिए अपने भोजन की कमी को पूरा करने के लिए ये जंगली जानवरों का शिकार भी करते हैं, मछलियों का शिकार करते हैं और वन उपजों का भी संग्रहण करते हैं। पशुपालन के तौर पर यह गाय और बकरी को पालते हैं। यदि इनसे भी इनका काम नहीं चलता है तो यह बाहरी मैदानी इलाकों में मजदूरी के लिए निकल पड़ते हैं। यही कारण है कि आप देखेंगे पश्चिमी बंगाल, बिहार, उत्तर प्रदेश और अब तो हरियाणा, पंजाब और राजस्थान में भी आपको ये लोग मजदूरी करते हुए मिल जाएँगे। पठारी भागों में ये खदानों में श्रमिकों का कार्य करते हैं। इसके अलावा अब ये असम, दार्जिलिंग तक भी जाने लगे हैं। खेतों में और निर्माण कार्यों में मजदूरी का कार्य करते हैं। इस प्रकार इनका जो अर्थतंत्र है वो बहुत ही आयामी है। लेकिन मैदानी भागों में और खनन वाले क्षेत्रों में इनके सीधेपन के कारण इनका बहुत अधिक शोषण होता है। अब बात करेंगे हम इनके भोजन सामग्री की। इनका मुख्य भोजन चावल, मक्का, साग सब्जी, मांस और मछली है। भोजन में मांस का सेवन तभी करते हैं जब वहाँ अन्न की कमी हो जाती है। मुर्गी बकरी भी पालते हैं और उनका मांस भी खाया जाता है। ये लोग शराब और तंबाकू के भी शौकीन होते हैं। अब हम बात करेंगे इनके वस्त्र और आभूषणों की। जो संथाल पुरुष होते हैं वो घुटनों तक की धोती पहनते हैं, स्त्रियाँ साड़ी पहनती हैं और विशेष अवसरों पर पुरुष कुर्ता और पगड़ी भी बांधते हैं। स्त्रियाँ जो हैं पत्थर, मोती, मूँगा और साधारण धातुओं के गहने भी पहनती हैं। अब हम बात करेंगे इनके आवास और बस्तियों की। इनके जो आवास हैं वो स्थानीय सामग्री से ही बने होते हैं। ये पत्थर, मिट्टी, लकड़ी, बांस और फूस के बने होते हैं। इनके घरों की दीवार बांस या पत्थर से निर्मित होती है और उनकी छाजन जो है बांस, लकड़ी और फूस के बने होते हैं। कुछ क्षेत्रों में खपरेल का भी प्रयोग किया जाता है। घर में पूजा का स्थल जो होता है उसे भीतरी कहा जाता है। भीतरी में स्त्रियों का प्रवेश वर्जित होता है। एक गांव में 100 से 200 घर होते हैं और वो एक ही वर्ग के होते हैं। इनकी बस्तियां स्थायी होती हैं और बस्तियों के स्थल का चुनाव ये जल स्रोत, कृषि भूमि और सुरक्षा को ध्यान में रखकर करते हैं। अब हम इनके सामाजिक संगठन की बात करेंगे। इनका जो सामाजिक व्यवस्था और परंपरा है वो अपनी विशिष्ट पहचान आज भी बनाए हुए हैं। इनकी अधिकांश परंपराएं हिंदू व्यवस्था के अनुसार ही हैं, तो दूसरी ओर ये वन्य जीवन की स्वच्छंदता भी इनमें कम नहीं है।
जो जो एक ही गोत्र में, जो हाँ एक ही गोत्र के लोगों के जो गाँव होते हैं, वहाँ पर प्रजातांत्रिक ढंग से सामाजिक कार्य किया जाता है। वहाँ मिलकर शिकार करते हैं, घरों का निर्माण भी वो लोग मिलकर करते हैं और एक दूसरे की, की मदद के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं। इनमें पंचायत की व्यवस्था भी होता है, होती है और पंचायत के निर्णय जो हैं सर्वमान्य होते हैं। इनमें एक ही गोत्र में शादी नहीं होती है, यानी गोत्र के बाहर विवाह होता है। इसलिए इनको अपने गाँव से बाहर दूसरे गाँव में विवाह के लिए जाना होता है। इनमें विवाह की कई प्रथाएँ होती हैं, जैसे बपला प्रथा। इस प्रथा में लड़के का पिता जो है उपयुक्त लड़की की तलाश करता है और वधू के मिल जाने पर उसे उपहार स्वरूप दहेज देता है और शादी करवाता है। घरदी जवाई प्रथा में लड़का लड़की के पिता के घर में रहता है और अपना, अपनी श्रम शक्ति का परिचय देता है। यानी यदि वह जमकर कार्य करता है घर में तो लड़की का पिता जो है विवाह की स्वीकृति दे देता है। तीसरा प्रकार है इतुतु प्रथा। इसके अंतर्गत कोई भी लड़का जो है अपनी पसंद की लड़की से शादी कर सकता है। इसके अलावा रैबर जो प्रथा है उसमें बिचौलिए के द्वारा विवाह निश्चित किया जाता है। नीर बेलोक भी जो है एक विवाह की प्रथा है। इसके अलावा इनमें विधवा विवाह का भी प्रचलन है और विधवा विवाह को संगा कहा जाता है। संथालों में बाह्य जो है सबसे बड़ा, इनमें बहुत सारे धार्मिक पर्व होते हैं जिनमें सबसे बड़ा पर्व जो है बाह्य है। यह मार्च में मनाया जाता है और इस अवसर पर देवी देवताओं की पूजा अर्चना की जाती है और पशु की बलि भी दी जाती है। और ये इस उत्सव पर नाच गाना और सामूहिक भोजन भी करते हैं। इनका दूसरा जो बड़ा त्यौहार है उसका नाम है सोलहवीं, जो अक्टूबर में मनाया जाता है और इस पर मांस, शराब और नाच गाना किया जाता है। फरवरी में ही इनका एक और उत्सव आता है जिसे सकराता कहते हैं और यह इनके शौर्य प्रदर्शन का उत्सव होता है और इसमें धनुष तीर चलाने की निपुणता प्रमाणित की जाती है। ये किसी विशेष धर्म के अनुयायी नहीं हैं, बल्कि ये प्रकृति की पूजा करते हैं। इनके जो प्रमुख देवता हैं वो मारुन बरू हैं। उनकी जो पत्थर की ये प्रतिमा बनाते हैं और जो गाँव में जो वृक्ष के नीचे, जिसे ये उस स्थान को ये कहते हैं माझी स्थान, वहाँ पर इस देवता मारुन, मारन बरू की प्रतिमा जो है स्थापित की जाती है। इनकी यह भी मान्यता है कि इनके देवता गाँव की रक्षा करते हैं। गाय की भी पूजा का इनमें प्रचलन है। गाय को ये माँ कहते हैं। सोयाराम भी त्यौहार है इनका, जो गाय पूजा का त्यौहार होता है। यानी गायों की पूजा के लिए जो त्यौहार मनाते हैं उसे सोयाराम कहते हैं। संथाल जो है संयुक्त परिवार को पसंद करते हैं। घर के मुखिया के आदेशानुसार ही सारे काम किए जाते हैं। परिवार के बट जाने पर भी इनमें आर्थिक कार्य जो है सामूहिक रूप से ही किया जाता है। बच्चे के जन्म और मुंडन के उत्सव साथ साथ मनाए जाते हैं। इनमें मुर्दों को जलाने की प्रथा है और मृत आत्मा की शांति के लिए कर्म कांड भी किए जाते हैं।
संथाल जनजाति जो है, इनके अधिकांश जीवन शैली जो है कोल समूह के आदिवासियों से ही मिलती जुलती है और इनका जो उल्लेख है वो रामायण में भी मिलता है। तो इस प्रकार संथाल जो है भारत की प्रमुख जनजातियों में से एक है, जो अपनी सामाजिक संगठन के लिए और अपने बहुआयामी अर्थतंत्र के लिए जानी जाती है और यह जनजाति भारत के अनेक राज्यों में मजदूरी के लिए आपको प्रवासित अवस्था में देखने को मिल सकती है। तो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्लास में हम भील जनजाति के बारे में अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।